आम तोर पर एक क्लास में करीब 50 बच्चे होते हैं, पर ये कोई आम क्लास नहीं है, यहां पर एक साथ 75,000 बच्चे पढ़ रहे हैं, जी हां सही सुना आपने, उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में मिलाकर 746 KGBV स्कूल हैं, और हर स्कूल में 100 बच्चियां, तो यानि 74,600 बच प्रोग्राम चला रहे हैं, इस प्रोग्राम के तहद उत्तर प्रदेश के सभी 75 जिलों के दूर दूर से 746 KGBV स्कूलों में विज्ञान पढ़ाए जाएगा, और इस प्रोग्राम के उत्देश सिर्फ यही है, कि पार्टिकरम रुचिकर हो, कक्षाएं जीवन्त हो जाएं पिछले साल जब विजय किरन जी और अनामिका सिंग जी ने हमें यह न्योता दिया, तो हमारी छोटी सी लैब के कंधों पर यह बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी प्रोग्राम के शुरू होने से पहले काफी सारी उल्जने थी, मन में विचार ये थे कि पतानी ओनलाइन माध्यम में कितना जुडाव हो पाएगा, गुजरात के गांधी नगर में बैठे बैठे यूप्टी के 75,000 बालिकाओं को हम कैसे पढ़ा पाएंगे, और उनके पास सामान भी नहीं था, तो उनको इंगेश रखना काफी मुश्किल होगा। पीछे के विज्ञान को जानते हैं, जैसे बच्चियोंने साउंड के सेशन में पहले खुद सीटी, बासुरी, माउट औरगन, धोलक और शंक बनाया, और फिर साउंड कैसे पैदा होती है, और एक जगे से दूसरे जगे कैसे जाती है ये जाना। मुबाइल की स्क्रीन पर टक्टकी लगा कर देखती हुई कक्षा छे, साथ, आठ की ये बच्चियां इतने ध्यान से हमारी बाते सुनेंगी और सारे खिलोने साथ साथ बना लेंगी, ये हमने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। सेशन खतम होने के दस मिनट बाद ही इनके बनाए हुए खिलोनों के फोटोज और विडियोज की टेलिग्राम और वाटसैप ग्रूप पर बाढ़ सी आ जाती है। जूम पर अन्म्यूट करते ही बच्चियों में अपनी बाद रखने की होड मत जाती है। ये बच्चियां आर्थिक, सामाजिक और सैक्षिक रूप से पिछड़े इलाकों से आती हैं। ऐसे इलाके जहां महिला साक्षर्ता नैशनल एवरेज से कम है। पर इन सब परिस्थितियों के बावजूद ये बच्चियां मौका मिलने पर पूरे उत्साह के साथ विग्यान सिख रहे हैं। केजी बीवी के शिक्षकों ने भी उतना ही प्रभावित किया। पिछले पांच सालों में हमने लगबग 5 लाख शिक्षकों के साथ काम किया है। और इनसे हम ये अकसर सुनते आए हैं कि उनके पास पेपर वर्क इतना रहता है कि बच्चों के साथ हाथों से बनाने वाला काम ज्यादा नहीं कर पाते हैं। पर KGBV के ये कॉंट्रेक्ट टीचर्स जो बच्चियों के साथ दिन भर रहते हैं, पढ़ाई के अलावा और भी काम देखते हैं, उन्होंने पूरे मन से बच्चों के साथ खुद भी ये खिलोने बनाए हैं। विज्ञान पढ़ाने के साथ-साथ इस कार्यक्रम का उदेश्य क्रिटिकल ठिंकिंग को डवेलप करना भी है। ताकि अपने आस-पास जो वो चीजे देख रही हैं, उनको खुद परक पाएं और जरूरत पढ़ने पर उनको चुनोती भी दे पाएं। जैसे जैसे 746 स्कूलों में हमारा ये एक्सपरिमेंट सफल हो रहा है, वैसे वैसे पूरे देश के बच्चों को I.I.T. गांधिनगर के इस छोटे से कमरे से विज्ञान पढ़ाने का सपना हकीकत में बदलता नजर आ रहा है। और जब हमारे बच्चे विज्ञान को जीवन से जोड़कर अपने हातों से प्रयोक करेंगे, तो मेकिन इंडिया का सपना जरूर साकार होगा। हमें पूरी आशा और विश्वास है कि आपके सहयोग से हम भारत के सभी सिक्षकों और बच्चों तक पहुँचेंगे और भारत का भविश्य स्वर्णिम अक्षरों में रचेंगे। थैंक यू